सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम Research के अंदर type of data measurement scale के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर मुख्य रूप से nominal, ordinal, interval and ratio scale के बारे में हम जानेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों हमने N T A U G C NET दिसंबर 2019 एग्जाम के लिए एक पेड व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। इस ग्रुप में हम आपको दोस्तों सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करवाएंगे। इस ग्रुप में आपको हर रोज़ दो वीडियो मिलेगी। सुबह की जो वीडियो होगी वो थ्योरेटिकल होगी और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताएंगे और उनका मॉक टेस्ट भी लेंगे। इस ग्रुप में आपको दोस्तों 10 यूनिट के पीडीएफ स्टडी नोट्स दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर यूनिट में मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन की पीडीएफ दी जाएगी। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Nominal scale की। अब देखिए Nominal scale क्या होता है। यहाँ पे हमने इंग्लिश भाषा में लिखा हुआ है, लेकिन हम आपको बिल्कुल आसान भाषा में हिंदी में समझाएंगे। अब देखिए Nominal scale क्या होता है। Nominal scale are used for labelling variable without any quantitative value. Nominal scale के अंदर हम क्या करते हैं कि जो हमारे वेरिएबल है उनको हम लेवल के द्वारा रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं और उनकी जो क्वांटिटी है वो हम रिप्रेजेंट करने की कोशिश नहीं करते। और देखिए इसमें हम एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल के ज़रिए आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखिए इस तरह के फॉर्म के अंदर आपको ऑप्शन काफ़ी देखने को मिल जाएंगे। वो पूछेंगे कि what is your gender, हमें अपना जेंडर बताना है, मेल है हम फीमेल है। What is your hair colour, hair colour हमें बताना है। What where you live, आप कहाँ पे रह रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो लेवल होते हैं, इस तरह के जो फॉर्म होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, Nominal scale कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है, हम क्वांटिटेटिव की बात नहीं करते, हम यहाँ पे क्वालिटी की बात करते हैं, गुण पूछते हैं अगले का भी आप में क्या गुण है, आप मेल है या फीमेल है। और आगे हम देखते हैं कि आगे इसके अंदर क्या होता है। एक good way to remember all of this is that nominal sound a lot like name. अब देखिए Nominal scale को याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि यह नेम के जैसी साउंड आ रही है। इसके अंदर नेम और Nominal यानी कि दोनों को दोनों एक जैसे से है। And nominal scale are kind of like name और लेवल। तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि Nominal scale को हम क्या कह सकते हैं, जिसे हम नेम या फिर लेवल के द्वारा रिप्रेजेंट करें उसे हम क्या कहते हैं, Nominal scale कहते हैं। और इसमें से कई क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, तो ये आप अच्छे से कर लेना। अगर कोई बात समझ में ना आए तो हम आप हमें मैसेज के ज़रिए भी पूछ सकते हैं। आगे हम देखते हैं दो, दोस्तों कि आगे इसमें किस तरह के स्केल आते हैं।
आगे आता है दोस्तों हमारे पास Ordinal scale. अब इसके अंदर क्या होता है, an ordinal scale of measurement looks at variable where the order matter what the difference do not matter. अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, Ordinal scale के अंदर, इसके अंदर जो हमारे वेरिएबल होते हैं उनके अंदर हम ऑर्डर डिफाइन करते हैं कि ये किस ऑर्डर का है, लेकिन उनके अंदर हमें ये नहीं पता कि डिफरेंस कितना है, किस चीज़ के अंदर कितना डिफरेंस है, ये हमें नहीं पता होता। अब देखिए एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से आप अच्छे से समझ पाएंगे कि यहाँ पे देखिए ये हमारा एग्जाम्पल है, how do you feel today, आप आज कैसा फील कर रहे हैं, very happy, unhappy, okay, happy, very happy. तो इस तरह के भी आपने स्केल देखे होंगे, फॉर्म देखे होंगे जिनके अंदर हमें फीडबैक जब दिया जाता है तो तब आते हैं। तो इसके अंदर प्रॉब्लम ये होती है दोस्तों, हमें ये नहीं पता होता कि अब इन दोनों के अंदर एक और दो के अंदर कितना डिफरेंस है और हैप्पी और वेरी हैप्पी के अंदर क्या क्या डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, तो ये हम मेज़र नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हम एक ऑर्डर डिफाइन कर देते हैं, जैसे नंबर एक पे वेरी हैप्पी, नंबर दो पे अनहैप्पी, नंबर तीन पे ओके, इस तरीके से। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये ज़्यादातर जो शॉपिंग वेबसाइट होती है वहाँ पे फीडबैक लिया जाता है। How satisfy are you with our service, very unsatisfy, somewhat unsatisfy, इस तरीके से ये आप देख सकते हैं। और इनके अंदर वही बात है जो मैंने बताई है कि इसके अंदर जो डिफरेंस है वो हमें नहीं पता होता कि इन दोनों के बीच बीच में कितना डिफरेंस है, केवल हमें ऑर्डर का पता होता है। आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह का आता है हमारे पास। आगे आता है दोस्तों interval scale आता है। अब देखिए interval scale के अंदर क्या होता है, interval scale are numerical scale in which we know both the order and the exact difference between the values. अब देखिए interval scale के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर ऑर्डर भी होता है, दो चीज़ें होती है इसके अंदर, एक तो ऑर्डर होता है प्लस में हमें इसके अंदर डिफरेंस पता होता है कि कितना डिफरेंस है। अब देखिए अब देखिए इसे भी हम एक एग्जांपल के ज़रिए समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमने एक तापमान मापने का स्केल लिया है, इसके अंदर हम देख सकते हैं कि जैसे 20 और 30 के अंदर कितना डिफरेंस है, 50 और 60 के अंदर कितना डिफरेंस है, यानी कि यहाँ पे हमें ऑर्डर के साथ साथ इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमें पता है, तो इसे हम क्या कहेंगे, interval scale कहेंगे। यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से पढ़ सकते हैं इसे। अब देखिए सबसे लास्ट में आता है हमारे पास ratio scale. Ratio scale are the ultimate nirvana when it come to data measurement scale because they tell us about the order. अब देखिए मैं आपको हिंदी में समझाने की कोशिश करता हूँ।
Ratio scale के अंदर क्या होता है, इसके अंदर हम ऑर्डर भी डिफाइन कर सकते हैं, लेवल भी डिफाइन कर सकते हैं, सारी चीज़ें डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर हम एक एब्सोल्यूट वैल्यू, एब्सोल्यूट जीरो के बारे में भी जिक्र करते हैं। अब देखिए इसका मतलब क्या है, they tell us the exact value between units and they also have an absolute zero. इसका मतलब क्या है कि जो Ratio scale होता है दोस्तों उसके अंदर हम एग्जैक्ट वैल्यू डिफाइन करते हैं कि कितना है जो हम स्केल होता है। अब देखिए थोड़ा सा मैं एग्जांपल लेके चलता हूँ। अभी देखिए जो interval scale है, interval scale के अंदर आप कहीं भी देख लेना, इनके अंदर आपको 10-10 का अंतर मिलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, जो Ratio scale होता है, Ratio scale के अंदर हम एक एग्जैक्ट वैल्यू डिफाइन करते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम कोई भी चीज़ रखेंगे इसके ऊपर तो ये हमें एग्जैक्ट वैल्यू बता देगा कि ये 9 किलो 50 ग्राम या इतना है, जो भी है एग्जैक्ट वैल्यू हमें बताएगा। और इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम एब्सोल्यूट ज़ीरो के बारे में भी जिक्र करते हैं, यानी कि ये ज़ीरो भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है। और इसके अंदर यही एक क्वेश्चन आया था अभी जो पिछले क्वेश्चन था कि एब्सोल्यूट ज़ीरो के बारे में कौन से स्केल के अंदर जिक्र किया जाता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हमें याद रखने की ज़रूरत है। और एक चीज़ और मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है। अब देखिए कि जो Nominal scale है उसके अंदर हम केवल लेवल की बात करते हैं, केवल लेवल की बात करेंगे, ठीक है। और जो Ordinal scale है उसके अंदर हमारे पास लेवल भी होगा और प्लस में ऑर्डर भी होगा, ठीक है। और जो तीसरा जो स्केल होगा दोस्तों interval scale होगा, इसके अंदर हमारे पास क्या होगा, लेवल भी होगा, ऑर्डर भी होगा और एग्जैक्ट डिफरेंस भी हमारे पास होगा। इसके अंदर तीनों की तीनों चीज़ें होंगी। और जो चौथा जो होगा दोस्तों इसके अंदर हमारे पास लेवल भी हो सकता है, ऑर्डर भी हो सकता है और एग्जैक्ट डिफरेंस भी हो सकता है, यानी कि इसके अंदर तीनों चीज़ें हो सकती है। तो कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है कि ऐसा कौन सा स्केल है जिसके अंदर Nominal और Ordinal scale के गुण हो, तो वो क्या होगा, interval scale होगा। तो ये थोड़ी छोटी-छोटी चीज़ें जो हमें याद रखने की ज़रूरत है। और इवनिंग की जो वीडियो होगी उसके अंदर हम आपको इनके क्वेश्चन दिखाएंगे। क्वेश्चन से आप बहुत अच्छे तरीके से समझ जाएंगे कि किस तरह से इनके क्वेश्चन आते हैं और किस तरह से घुमा फिरा के वो एग्जामिनर हमको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।